हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग? मेरा नाम है Abdul और आप देख रहे हैं talk with Abdul YouTube channel. आज अपडेट है यहाँ पे Bharat Electronics Limited बेंगलुरु की तरफ से और यहाँ पे हम बात करने वाले कि कितनी यहाँ पे वैकेंसी आई हुई है, क्या है सिलेक्शन प्रोसीजर और हाँ, खास बात यह है कि 2020 के Passout अप्लाई कर सकते हैं और यहाँ पे आपकी कोई एग्जाम नहीं होने वाली है, सीधा इंटरव्यू होने वाला है। तो वीडियो को एंड तक जरूर से देखना, सारी चीजें मैं आपको स्टार्टिंग में eligibility criteria सब कुछ बता देने वाला हूँ और डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। और अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर देना अगर आपको Latest Government Job Updates और करियर गाइडेंस की वीडियोस चाहिए। इसी के साथ हम आज की वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले एक सवाल पूछना चाहूंगा, अगर हम प्राइवेट जॉब अपडेट जो कि प्राइवेट कंपनीज की जो अपडेट्स होती है उसका अगर यहाँ पे शुरू करें तो आपका क्या कहना है, मुझे कमेंट करके ज़रूर से बताना और यहाँ पे वीडियो को लाइक जरूर से कर देना। टारगेट रखते हैं 5000 लाइक का। तो यहाँ पे बात करते हैं eligibility criteria की। तो यहाँ पे कंप्यूटर साइंस वाले अप्लाई कर सकते हैं, विदाउट एक्सपीरियंस फ्रेशर्स अप्लाई कर सकते हैं और बाकी जो है mechanical, computer science, electronics, electronics and communication, telecommunication वो भी अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन उनके लिए 2 साल का एक्सपीरियंस इन्होंने मांगा हुआ है। ठीक है, सो अगर आप फ्रेशर हो और कंप्यूटर साइंस से बिलोंग नहीं करते हो तो आप वीडियो को छोड़ सकते हो, वीडियो आपके काम के आगे नहीं है, लेकिन लाइक करके जाना और अपने दोस्तों को शेयर कर देना। और अगर आप मैकेनिकल ब्रांच से हो, इलेक्ट्रॉनिक्स ब्रांच से हो, लेकिन आपके पास 2 साल का एक्सपीरियंस है तो आप इसमें आगे बढ़ सकते हो, क्योंकि आपकी कोई एग्जाम नहीं होने वाली, सीधा सिलेक्शन होगा। अब आगे बात करते हैं कि सैलरी क्या रहने वाली है। तो पहले साल आपकी सैलरी रहेगी 25,000, सेकेंड ईयर में 28 और थर्ड ईयर में 31,000 और लोकेशन क्या रहेगा, बेंगलुरु रहेगा और वैकेंसी डिस्ट्रीब्यूशन भी मैंने आपको बता दिया है। अब यहाँ पे जॉब रिक्वायरमेंट में इन्होंने कहा है कि नॉलेज आपके पास किस चीज़ का होना चाहिए, Java, J two double E, C plus plus, इसका नॉलेज आपके पास होना चाहिए, जो कि कंप्यूटर साइंस स्टूडेंट्स के पास ये चीज़ होती है। तो हो सकता है आपको इंटरव्यू में ये पूछा जाए और मेरे हिसाब से आपको एक सजेशन देता हूँ, आपके अगर परसेंटेज जितने ज़्यादा अच्छे होंगे ना उतने आपके सिलेक्शन होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। क्यों? क्योंकि इन्होंने पूरा का पूरा मेरिट बेस्ड सिलेक्शन परसेंटेज के ऊपर, इंजीनियरिंग आपके एकेडमिक्स में क्या है परसेंटेज उस पर रखा हुआ है। आगे डिस्कस करते हैं। यहाँ पे एप्लीकेशन की फीस भी है, तो एप्लीकेशन फीस की बात कर लेते हैं तो जो कि एक्सपीरियंस Candidates के लिए 500 रुपीज़ है और नॉन एक्सपीरियंस यानी कि फ्रेशर्स के लिए 200 रुपीज़ यहाँ पे रखा हुआ है। एज लिमिट की बात करें तो एज लिमिट 25 इयर्स फ्रेशर्स के लिए और एक्सपीरियंस कैंडिडेट के लिए 28 इयर्स। और यहाँ पे मैं आपको बता दूं आपकी तसल्ली के लिए और इजीनेस के लिए कि यहाँ पे computer science student SDTE में अप्लाई कर सकते हैं और एक्सपीरियंस वाले SDPE में अप्लाई कर सकते हैं, तो ये चीज़ खास ध्यान रखना। यहाँ पे आगे बात करते हैं, ये Trainee Engineer और ये दूसरा हो गया Project Engineer. अब आगे बात करते हैं नेक्स्ट, तो भाई रिलैक्सेशन जो नॉर्मल जो मिलता है कैटेगरी वाइज वो तो दिया ही है और सैलरी भी मैंने आपको बता दी है। सैलरी के अलावा इन्होंने कहा हुआ है कि 10,000 पर ईयर आपको यहाँ पे मेडिकल इंश्योरेंस प्रीमियम, फिर अटायर अलाउंस, फिर स्टिचिंग चार्जेस, फुटवेयर अलाउंस, इसका दस हज़ार रुपये साल का आपको दिया जाएगा, ये अलग से रहेगा।
और आपको फीस भी मैं बता चुका हूँ। बाकी फीस आपको यहाँ पे एसबीआई के पेमेंट गेटवे के थ्रू करनी रहेगी। आगे डिस्कस करते हैं तो इसकी जो लास्ट डेट है वो है ट्वेंटी सेवेंथ सितंबर। काफी स्टूडेंट्स ने मुझे BEL Notification के बारे में पूछा था, तो यहाँ पे पहले एक्सपीरियंस कैंडिडेट के लिए थी, जैसे ही यहाँ पे फ्रेशर्स के लिए वैकेंसी आई मैंने वीडियो यहाँ पे बना लिया। ना अगर हम बात करें एप्लीकेशन डेट शुरू होने की, तो एप्लीकेशन शुरू हो चुका है। ऑफिशियल वेबसाइट पे जाके आप अप्लाई कर सकते हो अगर आप अप्लाई करना चाहते हो। वैसे एक्सपीरियंस कैंडिडेट की मैं सैलरी बताना भूल गया, सैलरी है थर्टी फाइव थाउजेंड पहले साल के लिए, forty thousand second year, third year के लिए फोर्टी फाइव थाउजेंड और फोर्थ ईयर के लिए फिफ्टी थाउजेंड। इस तरह से आपकी सैलरी रहेगी। तो काफ़ी अच्छी बात है अगर आपके पास एक्सपीरियंस है तो। एक्सपीरियंस नहीं है फिर भी अच्छी है। इस पर्टिकुलर पीरियड में आपके पास अगर जॉब नहीं है, आपके परसेंटेज अच्छे हैं और जो मैंने स्किल्स बताए वो आपके पास है, तो यहाँ पे अप्लाई ज़रूर से करना। कंप्यूटर साइंस स्टूडेंट्स के लिए अच्छा मौका है और ऑब्वियस बात है आपके थोड़ा बहुत तो यार खुद को यार तैयार रखना पड़ेगा यार। और यहाँ पे एक चीज़ सिलेक्शन प्रोसीजर में बताना भूल गया, आपका जो है, अ, सेवेंटी फाइव परसेंटेज इन्होंने यहाँ पे मार्क्स जो है वो पूरी तरह से कैलकुलेट किया जाएगा बी बीटेक का, और बाकी का जो है वो इंटरव्यू में रखा जाएगा, ठीक है। और जो भी एक्सपीरियंस कैंडिडेट है उनका यहाँ पे, अ, टेन परसेंटेज रखा जाएगा और फिफ्टीन परसेंटेज इंटरव्यू रखा जाएगा। फिफ्टीन परसेंटेज आपका इंटरव्यू में रहेगा। सो यहाँ पे देख के पता चल रहा होगा कि परसेंटेज का क्राइटेरिया कितना ज़्यादा ज़रूरी है। इसीलिए मैंने आपको कहा था कि आपके परसेंटेज, आपके मार्क्स बहुत अच्छे एकेडमिक्स में, तो आपके चांसेस यहाँ पे बढ़ जाते हैं, ठीक है। और मैंने यहाँ पे खुद चेक किया है 2020 के पास आउट स्टूडेंट्स अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप 2020 अपना पास आउट लिखते हो तो आपका एप्लीकेशन आगे बढ़ जाता है। हमने पर्सनल लेवल पे चेक कर लिया है, तो आप अप्लाई कर सकते हो। 2020 वाले अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। आप रख दीजिए 2020 और आप आगे बढ़िए, ठीक है। सो उम्मीद करता हूँ आपको सारी चीज़ें समझ में आ गई होगी और वीडियो भी समझ में आई होगी। मुझे कमेंट के, करके ज़रूर से बताना प्राइवेट जॉब अपडेट्स आपको चाहिए और कोई कंपनी की एक्सपेक्टेशन है तो वो भी आप मुझे कमेंट करके बता सकते हो। बस इसी के साथ आज की वीडियो को खत्म करते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट जॉब अपडेट में। तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।